Pakistan की फितरत से तो आज हर कोई वाकिफ है। भारत के खिलाफ उसकी चालबाजियों के किस्सों की एक लंबी लिस्ट है। हालाँकि इस समय भारत और Pakistan के बीच सीज फायर चल रहा है, जिसकी वजह से सीमा पर दोनों तरफ से गोलीबारी की घटनाओं में कमी आई है।
फरवरी से सीजफायर अग्रीमेंट भारत और Pakistan के बीच हुआ हुआ है और तब से काफी हद तक शांति बनी रही है लाइन ऑफ कंट्रोल पर। ना Pakistan की तरफ से ना भारत की तरफ से फायरिंग हुई है या शेलिंग हुई है। हालाँकि जिस इलाके में हम हैं यहाँ पर बहुत ज्यादा शेलिंग और फायरिंग हुआ करती थी, लेकिन भारतीय सेना के लिए इन्फिल्ट्रेशन को रोकना अभी भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है, एक चुनौती है। और इस वक्त जो हम देख रहे हैं वो एक काउंटर इन्फिल्ट्रेशन पेट्रोल पार्टी है जो कि एक ड्रिल कर रही है। ये अपने आप को पूरी तरह से तैयार रखने के लिए कि कैसे इन्फिल्ट्रेशन को रोका जाए। इसका कारण ये है कि हाल ही में दो तीन ऐसे इंसिडेंट हुए हैं जहां पे इन्फिल्ट्रेशन की कोशिश की गई दूसरी तरफ से और उस इन्फिल्ट्रेशन को रोका गया। टेररिस्ट आने की कोशिश कर रहे थे, उन्हें रोका गया। इस इलाके में जो जो पोस्ट हैं भारतीय और पाकिस्तानी आर्मी की वो बेहद नज़दीक हैं। इस तरह का जंगली इलाका है, इसलिए चैलेंजेस बढ़ जाते हैं। पोस्ट सिर्फ 100 या 150 मीटर दूर हैं। भले ही सीजफायर अग्रीमेंट हो, लेकिन मुस्तैदी में भारतीय सेना की कोई भी कमी नहीं आई है।
सीमा पर भारतीय सेना पूरी तरह से चौकस है, जिसकी वजह न तो पाकिस्तानी सेना और न ही आतंकी अपने मंसूबों को अंजाम दे पा रहे हैं। लेकिन अभी हाल ही में जम्मू एयरबेस पर हुए ड्रोन अटैक ने सुरक्षा एजेंसियों के कान खड़े कर दिए हैं, जिसके बाद से ही Pakistan सीमा समेत पूरी घाटी में सुरक्षा बलों ने चौकसी बढ़ा दी है।
जम्मू एयरफोर्स स्टेशन पर ड्रोन अटैक के बाद भारतीय सेना के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती है किस तरह से ड्रोन्स का सामना किया जाए। यही कारण है कि भारतीय सेना अपनी क्षमता को बढ़ा रहा है ड्रोन्स से लड़ने के लिए, क्योंकि इस तरह की इनपुट्स बार-बार आने वाली हैं कि आगे आने वाले समय में जैसे-जैसे सीज फायर रहेगा ड्रोन अटैक्स के चांसेस भी बढ़ जाएंगे।
हालाँकि इस समय सीमा पर सीज फायर चल रहा है, यानी कि दोनों देशों की तरफ से गोलीबारी की घटनाएँ नहीं हो रही, लेकिन फिर भी सीमा पर बसे गाँव में अब चिंता की एक लकीर है, क्योंकि Pakistan एक ऐसा पड़ोसी देश है जिसके वादों पर कभी भरोसा नहीं किया जा सकता है।
लाइन ऑफ कंट्रोल के आसपास लोगों की जिंदगी बेहद मुश्किल होती है। इनके घरों के आसपास, इनके घरों पर सालों से गोले गिरते आए हैं जब भी शेलिंग हुई है। कुछ महीनों में एक राहत जरूर है जब से सीज फायर अग्रीमेंट है, लेकिन अभी भी इनका भविष्य कैसा होने वाला है इनको कोई अंदाजा नहीं है। अभी भी यहाँ के बुजुर्गों को खास करके चिंता है यहाँ के बच्चों की कि इनका भविष्य कैसा होगा। यहाँ पे ज़्यादा नौकरियां नहीं हैं, इसीलिए ज़्यादातर नौजवान सेना के साथ पोर्टर का काम करते हैं और पिछले कुछ सालों में ऐसे नौजवानों की जान भी गई थी जब पाकिस्तानी आर्मी और आतंकवादियों ने उन पर हमला किया था।
खैर, भारतीय सीमा पर सुरक्षा बलों द्वारा कड़ी चौकसी बरती जा रही है और आतंकियों की घुसपैठ रोकने की भी पूरी कोशिश की जा रही है। सेना पूरी तरह से मुस्तैद है, साथ ही आतंकियों और पाकिस्तानी सेना की हरकतों पर कड़ी नजर बनाए हुए है। ब्यूरो रिपोर्ट, भारत तक।